परिचाए राज, आज मैं तुम्हें अपना घर अपने लेप्टॉप की स्क्रीन पर दिखाऊंगा सेच, मैं देखना चाहूंगा मैं अपने घर का पता दे रहा हूँ अब मैं मानचित्र को तब तक बढ़ा करूँगा जब तक की मेरा घर नहीं दिखाई देगा देखो, अब मेरा घर दिख रहा है बहुत अच्छे, यह अच्छी तरह से कारे करता है लेकिन मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ कि यह कैसे कारे करता है अपने घर से पूरी दुनिया में किसी भी जगा को देख पाना कैसे संभव है यह विज्ञान और प्रद्दुकिकी के विकास के कारण ही संभव हो पाया है यह उबग्रह संचार के सिध्धांद पर कारे करता है उबग्रह पृत्वी के आकड़ों को स्कैन करता है और नियमित समय अंत्राल पर इससे पृत्वी को प्रेशित करता है अब तुमें एक SMS मिला या संचार प्रणाली का एक अन्य उधारन है हम अपने देनी चीवन में असंग के विज्ञान अनुप्रयोगों का उप्योग करते है मुझे मेरा उत्तर मिल गया और मैं विज्ञान के बारे में और अधिक जानना चाता हूँ ठीक है आज हम विज्ञान और भौतिक दुनिया के विशय में और अध्यान करेंगे उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे विज्ञान और भौतिकी को परिभाशित करने में, भौतिकी के क्षेत्र और उस्सा को जानने में, भौतिकी की प्रोध्योकिकी को समझने में, भौतिकी के समाज के बारे में जानने में, प्रकृती में मूल भूत बलों का विशलेशन करने में, भौतिक नियों की प्रकृत जानने में विज्ञान विज्ञान का अर्थ है जानना यह किसी समय में सावधानी पूर्वक, प्रेक्षणों और प्रयोगों द्वारा परिवेश के बारे में जानकारी प्राप्त करने का एक क्रम बध तरीका है हम अपने दैनिक जीवन में विज्ञान का उप्योग करते हैं हम कार में यात्रा करते हैं, टेलिवीशन देखते हैं, मोबाइल का प्रयोग करते हैं और कई दैनिक कारे करते हैं यह केवल विज्ञान के कारण ही है भौतिकी क्या है प्रकृति और प्राकृतिक वहवार के अध्ययन को एक संगठित तरीके से विविद उपचीर्शकों में विवस्थित करना भौतिकी कहलाता है इसकी कई शाखाएं हैं जिनके नाम हैं यांत्रकी, विद्यूत, चुंबकत्व, प्रकाशिकी, आधुनिक भौतिकी, आधी 1900 से पहले की भौतिकी परंपरागत भौतिकी कहलाती है और 1900 से आगे भौतिकी को आधुनिक भौतिकी कहा जाता है विज्यानिक दृष्टिकोंड के चार आवश्यक खंड हैं जो इस प्रकार हैं एक, एक क्रमबध तरीके से प्रेक्षन, दो, परिकल्पना करना, तीन, परिकल्पना का विशलेशन करना, चार, प्रस्तावित सिध्धांत को संशोधित करना, या दृष्टिकोंड सदैव समस्याओं को विज्ञानिक तरीके से हल करता है भौतकी का क्षेत्र एवं उस्सहा किसी व्यक्ति के चलने से लेकर हजारों किलोमीटर दूर संप्रेशन तक भौतकी का बहुत व्यापक्षेत्र है समानिता भौतकी को दो भागों में विभक्त किया गया है स्थूल दर्शिये स्थूल दर्शिय पैमाना लंबाई का वो पैमाना है जिस पर वस्तूओं या प्रक्रियाओं का आकार ऐसा होता है जो नगन आखों द्वारा माप यूग के और अवलोकन यूग के होती हैं सुक्ष्म दर्शिय पैमाना आकार या लंबाई का वो पैमाना होता है जिसका उप्योग ऐसी वस्तूओं की व्याख्या करने के लिए किया जाता है जिन्हें नगन आखों द्वारा आसानी से देखा नहीं जा सकता और जिन्हें स्पष्ट रूप से देखने के लिए किसी लेंस या सुक्ष्म दर्शी की जरूरत होती है भौतिकी ब्रह्मान की पूर्ण समझ तक पहुंचने का प्रयास करती है ये ऐसे मूलकड़ों का पता लगाने की कोशिश करती है जो उन द्रव्वे बलों का निर्मान करते हैं जो उर्जा के वेवाहार और विविद रूपों को निर्देशित करते हैं भौतिकी की प्रद्योकी की नाभिक और इसमें सन्निहित उर्जा का विचार हमें अपार उर्जा उत्पन करने में सक्षम बनाती है डिजिटल तक्नीक के अध्यन ने हमें एक कंप्यूट बनाने में सक्षम बनाया जो कम समय में प्रक्रिया करता है करनाटक द्वारा सैध्धान्तिक चक्रिये उत्त क्रमणिये प्रक्रिया के विकास से हमें एक इंजन रेफ्रिजरेटर एर कंडीशनर आधी को समझने का मौका मिला विद्द चुमकत्व तरंगों और संचरन के अ प्रक्षपन से हम संपधा के बारे में जानने के लिए प्रिच्वी की पर्तों को समझने में समर्थ हुए और संचार सुविधाओं को उननत करने के अतिरिक्त अपने सौर परिवार से आगे जाने में सफल हुए भौतकी का समाज भौतकी आधारित तकनीक के द्वारा हमारे समाज को बहुत अधिक लाब मिला है द्रिश्टी सुधार के लिए प्रयुक्त लैंस, यादायात के तरीके, सस्ती संचार वैवस्था, मौसब की भविश्यवानी ये सभी प्रगती के कुछ ऐसे आयाम है, जो भौतकी के कारण संभव हो पाएं है लेकिन साथ ही इसने विनाश के हतियार भी दिये हैं मिजाईल, परमाणू बम, हाइडूचन बम, सकिंड के एक भाग में ही अकलपनिय विनाश कर सकते हैं प्रकृती में मूल भूत बल, चार मूल भूत बल हैं जिनके नाम इस प्रकार हैं गुरुत्विये बल, विद्धुद चुमकिये बल, शक्तिशाली नाबकिये बल, दुर्बल नाबकिये बल गुरुत्फिय बल म्रहमान में किनी भी दो वस्तों के बीच पाया जाता है। न्यूटन के अनुसार परस पर आकर्शन बल द्रव्यमानों के गुणनफल के अनुक्रम अनुपाती होता है। और बीच की दूरी के वर्ग विद्क्रम अनुपाती होता है। ये स्थूल तर्शिय स्थर पर एहम भूमी का निभाता है और सभी बलों में सबसे दुर्बल होता है। विद्धुत चुमकिये बल आवेशों के एक युग्म के मध्धे होता है। विद्धुत और चुमकिये बल अलग-अलग नहीं होते। तुलना के लिए हम कह सकते हैं कि प्रोटानों के एक युग्म के मध्धे विद्धुत बल उसी दूरी पर उनके बीच गुरुत्विये बल से 10 की घात 36 गुना होता है। शक्तिशाली नाभिकिये बल प्रोटानों और निट्रानों को नाभिक में बाधे रखते हैं। यह सबसे शक्तिशाली बल होता है और प्रकृती में विद्धुत चुम किये बल से 100 गुना होता है। दुर बल नाभिकिये बल कुछ अन्योनने क्रियाओं जैसे बीटा क्षय में पाय जाते हैं। और यह दस की घात माइनस 15 मीटर की कोटी तक की दूरियों में पाया जाता है। भौतिक नेमों की प्रकृती। विभिन बलों शासित किसी भी भौतिक वहवाहर में कुछ राषियां समय के साथ बदल सकती हैं। जबकि कुछ भातिक राशियां समय के साथ नियत रहती हैं. ये राशियां प्रकृती की संदक्षी राशियां हैं. द्रवेमान, आवेश, सम्वेग, उर्जा चक्र और दूसरी क्वांटम संख्याएं प्रहमान में होने वाली घटनाओं को शासित करती हैं. उर्जा संदक्ष और बंधन उर्जा के लिए उत्तरदाई द्रवेमान ख्षती ये पुष्टी करती है कि द्रवेमान उर्जा का एक अनिरूप है और संदक्षित रहता है. क्या आप जानते हैं, 1984 में लौड केल्विन ने पूर्व अनुमान लगाया कि रेडियो का कोई भविश्य नहीं है. उन्होंने ये पूर्व अनुमान भी किया कि वायू से भारी उडने वाली मशीने असंभव हैं. आप्टिकल फाइबर का आविश्कार, 1964 में दो ब्रिटिश वेग्यानिकों, चार्ल्स काव और जॉर्ज द्वारा किया गया, जो ब्रिटिश कंपनी स्टेंडर्ट टेली कम् के लिए कारे करते थे. पर्दे पर किसी प्रतिविम्च का सबसे पहला प्रक्षेपन जर्मण पादरी ने किया था. 16.46 में एथे नैसियस किर्चर ने हास से चुतरित प्रतिविम्भों को एक सफेट परदे पर एक मुम्मत्ती या तेल की लेम्ब से प्रक्षेपित किया था 18.46 में एलेक्जेंडर ग्रहम बेल द्वारा टेलिफून के लिए अपना पेटेंट पंजिक रित कराने से एक घंटे पहले एलिशा ग्रे ने अपना डिजाइन पेटेंट करा लिया था मुकदमे के वर्षों बाद पेटेंट बेल को मिला सारांश आईए हमने जो भी सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं किसी समय में सावधानी पूर्वक प्रेक्षणों और प्रयोगों द्वारा परिवेश के बारे में जानकारी प्राप्त करने का एक क्रमबद तरीका ही विज्ञान है प्रकृती और प्रकृतिक वेवार के अध्ययन को एक संगठित तरीके से विविद उपशीर्शकों में वेवस्थित करना भात की कहलाता है स्थूल दर्शिय पैमाना लंबाई का वह पैमाना है जिस पर वस्थूओं या प्रक्रियाओं का आकार ऐसा होता है जो नगन आखों द्वारा माप योग के और अवलोकन योग के होती है सूख्षम दर्शिय पैमाना आकार या लंबाई का वह पैमाना होता है जिसका उप्योग ऐसी वस्तूओं की व्याख्या करने के लिए किया जाता है जिन्हें नगन आँखों द्वारा आसानी से देखा नहीं जा सकता और जिन्हें सपच्ट रूप से देखने के लिए किसी लेंस या सुक्ष्म दर्शी की जरूरत होती है गुरुत्विय बल ब्रह्मान में किनी भी दो वस्तों के बीच पाया जाता है विद्धुत्चुमकिय बल आवेशों के एक युग्म के मध्धे होता है शक्तिशाली नाभिकिय बल प्रोटानों और नूट्रानों को नाभिक में बांधे रखते हैं दुर्बल नाभिकिय बल कुछ अनियोन्ने क्रियाओं जैसे बीटा ख्षय में पाय जाते हैं कुछ भौतिक राशियां समय के साथ नियत रहती हैं ये राशियां प्रकृति की संदक्षी राशियां है